यदि आप munger university के स्टूडेंट हैं, यदि आप लोगों ने अपना कोर्स को कंप्लीट कर लिया है, यदि आप लोग माइग्रेशन सर्टिफिकेट या फिर प्रोविजनल सर्टिफिकेट लेना चाहते हैं तो अब आप सब लोग अपना जो भी सर्टिफिकेट है वो ऑनलाइन आवेदन कर अपना सर्टिफिकेट को ले सकते हैं, जिसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। तो आइए हम आप सबको बताते हैं कि किस प्रकार से आप सब लोग अपना जो भी माइग्रेशन सर्टिफिकेट है या फिर प्रोविजनल सर्टिफिकेट है वो ओरिजिनल किस प्रकार से ले सकते हैं। तो इन सर्टिफिकेट को लेने के लिए सबसे पहले तो आप सबको ऑनलाइन आवेदन करना होगा, जिसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होगा और साथ ही साथ आप सबको पेमेंट भी करना होगा। जो भी सर्टिफिकेट लीजिएगा सभी का अलग अलग फी तय की गई है, जिसको जो भी सर्टिफिकेट लेना है उसी के अनुसार अपना पेमेंट को करेंगे कंप्लीट। पेमेंट यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करने के बाद आप सबको तीन तीन दिन के बाद अपने यूनिवर्सिटी में चले जाना है। यूनिवर्सिटी में जाकर के अपना जो भी डॉक्यूमेंट है वो ले सकते हैं। तो चलिए मैं आप सबको दिखाते हैं कि किस प्रकार से आप सब लोग ऑनलाइन आवेदन करेंगे और साथ ही साथ आप सबको जो भी इनका लिंक है वो कहाँ पे मिलेगा, किस प्रकार से अपलोड करेंगे डॉक्यूमेंट को। तो आप सबको गूगल को ओपन कर लेना और गूगल को ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च कीजिएगा Gulshan Study dot com. जैसे ही आप सब लोग ये सर्च कीजिएगा तो आपसे वो कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आएगा, नीचे आ जाएगा। यहाँ पे न्यू अपडेट का सेक्शन दिया गया है। यहाँ पे जैसे आएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं एक यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा post Munger University Migration Certificate Online Apply 2023। इसका लिंक आप सबको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देखने को मिलेगा, वहाँ से आप सब लोग डायरेक्ट यहाँ पे आ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप सबको सारी डिटेल दी गई है, यहाँ पे किस प्रकार से ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे, कितना पेमेंट रखा गया है और क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा ऑनलाइन आवेदन करने में, वो सारे यहाँ पे जानकारी दी गई है। यहाँ पे देख सकते हैं प्रोविजनल प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए दो सौ रुपये यहाँ पे देना होगा। उसके बाद औपबंधिक जो कि प्रोविजनल सर्टिफिकेट है उसके लिए आप सबको तीन सौ यहाँ पे आप सबको यहाँ पे देना होगा पेमेंट। उसके बाद यहाँ पे यदि आप लोग सेकेंड ईयर का जो भी मार्कशीट है वो लेना चाहते हैं तो यहाँ पे सौ रुपया देना होगा। उसके बाद यहाँ पे द्वितीय अंक पत्र यानी कि द्वितीय का जो भी अंक पत्र है वो लेना चाहते हैं तो सौ रुपया का जो भी मार्कशीट है वो सॉरी सौ रुपया का जो भी फी है वो यहाँ पे देना होगा। उसके बाद यहाँ पे यदि ऑनलाइन आवेदन कर रहे हैं तो ये सारे डॉक्यूमेंट आप सभी के पास होनी चाहिए। सबसे पहले आवेदन पत्र यानी कि जो भी आवेदन है वो अपना आवेदन लिखेंगे। उसके बाद जो भी आप सभी के कॉलेज है, महाविद्यालय है, वहाँ पे जाकर के प्रिंसिपल के द्वारा अपना सिग्नेचर और मुहर कराएंगे। उसके बाद जो भी आप सभी का एडमिट कार्ड होगा पार्ट थ्री का, उसके बाद पंजीयन प्रपत्र यानी कि जो भी आप सभी का रजिस्ट्रेशन स्लिप है वो लगेगा। उसके बाद जो भी सीएलसी है जो भी कॉलेज में दिया होगा वो लगेगा सीएलसी। इतना सारा डॉक्यूमेंट आप सभी के पास होना चाहिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। तो उसके बाद आप सबको नीचे आना है और यहाँ पे देख सकते हैं ऑनलाइन अप्लाई का Link Activate हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं ऑनलाइन अप्लाई का लिंक दिया गया है जिस पे आप सभी लोग क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सभी लोग क्लिक करेंगे तो ऑनलाइन आवेदन करने पर जो भी रिडायरेक्ट है वो कर दिया जाएगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पे आप सबको स्टूडेंट का नाम डालना है। यदि आप लोग अपना स्टूडेंट का जो भी ऑनलाइन आवेदन कर रहे हैं तो वो यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे। उसके बाद जो भी एप्लीकेशन नंबर है वो यहाँ पे डालेंगे। एप्लीकेशन नंबर में आप सभी का जो भी एम यू I है वो यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, उसके बाद ईमेल आईडी डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे नीचे आएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं एक डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है। जो भी आप सबको डॉक्यूमेंट है वो आप सभी लोग अपना एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट अपलोड कीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं फॉरवर्डेड बाय कॉलेज, जो भी एप्लीकेशन मैंने बताया वो आप सभी लोग कॉलेज में जाकर के एप्लीकेशन लिखना है, उसके बाद सिग्नेचर मुहर करवा लेनी है। तो वो यहाँ पे आप सभी लोग जेपीजी में अपना जो भी डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन स्लिप का फोटो वो ये अपलोड करेंगे, जो भी आप सभी का रजिस्ट्रेशन स्लिप है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग का एडमिट कार्ड अपलोड करना है पार्ट थ्री वाले स्टूडेंट। उसके बाद यहाँ पे अपना सीएलसी या फिर डीएलसी अपलोड करेंगे। तो यहाँ पे उस केस में आप सभी लोग अपना कॉलेज के द्वारा अपना जो भी सीएलसी है वो प्राप्त कर सकते हैं। कॉलेज के द्वारा जो भी मार्कशीट है और सीएलसी है वो सबसे पहले दिया जाता है। तो सबसे पहले अपना कॉलेज के द्वारा मार्कशीट और सीएलसी को ले लें, तभी आप सभी लोग ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। उसके बाद नीचे आएगा तो यहाँ पे सर्टिफिकेट टाइप में आप सबको पूछा जा रहा है कि इसमें क्या आप सभी लोग लेना चाहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं माइग्रेशन सर्टिफिकेट दिया गया है, उसके बाद प्रोविजनल सर्टिफिकेट और second copy marksheet, second copy admit card. तो जो भी आप सभी लोग माइग्रेशन के लिए ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे प्राइस में आ जाएगा क्या लेना चाहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं जो भी डॉक्यूमेंट है वो आप सबको दो तरह से प्रोवाइड किया जाता है। सबसे पहले तो आप सबको नॉर्मल प्रोवाइड किया जाता है कि सेम डेट में आप सबको दिया जाएगा। उसके बाद आप सबको एक तत्काल दिया गया है। यदि आप लोग डॉक्यूमेंट को तत्काल में लेना चाहते हैं तो तत्काल में ऑनलाइन करके ऑनलाइन पेमेंट करके अपना जो भी तत्काल प्राप्त कर सकते हैं। यदि आप लोग नॉर्मल में सेलेक्ट करेंगे तो आप सबको दो सौ रुपये का जो भी पेमेंट है वो एक डॉक्यूमेंट के लिए करना होगा। यदि आप लोग तत्काल को सेलेक्ट करेंगे तो इसके लिए आप सबको पाँच सौ रुपये का पेमेंट करना होगा। यदि आप लोग आज ऑनलाइन करते हैं तत्काल में तो कल जा करके डॉक्यूमेंट को ले सकते हैं। यदि आप लोग यहाँ पे नॉर्मल में करते हैं ऑनलाइन तो आप सबको तीन दिन के बाद जो भी डॉक्यूमेंट है वो कॉलेज में जा करके, सॉरी यूनिवर्सिटी में जा करके अपना जो भी डॉक्यूमेंट है वो ले सकते हैं। तो ये आप सब लोग अपने अकॉर्डिंग जो भी लेना चाहते हैं वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप सबको अभी पेमेंट करना होगा। यदि आप लोग लेना चाहते हैं डॉक्यूमेंट को तो यहाँ पे उसके लिए अभी ही ऑनलाइन के माध्यम से पेमेंट करना होगा। तो यहाँ पे एयर पे सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे देख सकते हैं पे फी का ऑप्शन दिया जा रहा है जिस पे आप सभी लोग क्लिक करें। उसके बाद जो भी माध्यम से अपना पेमेंट करना चाहते हैं उस माध्यम से अपना जो भी पेमेंट है वो कंप्लीट कर देंगे। पेमेंट करने के बाद आप सबको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। जो भी आप सबका पेमेंट है वो यहाँ पे हुआ है तो पेड हो जाएगा ट्रांजैक्शन स्टेटस। उसके बाद यहाँ पे आप सबको डाउनलोड रिसिप्ट का ऑप्शन दिया जाएगा जिस पे आप सब लोग क्लिक करके अपना जो भी रिसीविंग है उसे डाउनलोड कर लेंगे। और उसके बाद जैसे ही आप सब लोग यदि नॉर्मल ऑनलाइन किए हैं तो आप सब लोग तीन दिनों के बाद कॉलेज या यूनिवर्सिटी में, सॉरी यूनिवर्सिटी में जाकर के अपना जो भी डॉक्यूमेंट है वो ले सकते हैं। उसके बाद यदि आप लोग तत्काल ऑनलाइन किए हैं तो आप सभी लोग एक से दूसरे दिन में जाकर के जो भी वहाँ पे सर्टिफिकेट है वो ले सकते हैं। तो ये आप सबको डॉक्यूमेंट लेकर के जाना है, जो भी यूनिवर्सिटी है वहाँ पे लेकर के जाना है और डॉक्यूमेंट को दे करके अपना जो भी डॉक्यूमेंट है वो ले लेना होता है। सो इस प्रकार से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आशा है कि ये वीडियो आप सबको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि वो भी अपना सर्टिफिकेट को ऑनलाइन ले सके।